नमस्कार किसान भाइयों, farming tech and review channel में आपका स्वागत है। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे Syngenta taspa फंगीसाइड के बारे में। कीमत, मात्रा, डोज, स्प्रे A to Z बात करेंगे इस वीडियो में। यह Syngenta का सस्ता और बहुत अच्छा फंगीसाइड है। जो किसान भाई चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। खेती की आसानी से जुड़ी जानकारी आपको मिलती रहेगी। तो वीडियो को शुरू करते हैं। Syngenta कंपनी taspa फंगीसाइड के नाम से इस प्रोडक्ट की मार्केटिंग करती है। साथ ही इसके टेक्निकल फार्मूले की बात करें तो इसमें प्रोपोकिनाजोल तेरह दशमलव नौ परसेंट प्लस डिफेकोनाजोल तेरह दशमलव नौ परसेंट इसी फार्म के कॉम्बिनेशन में आता है, जो तुरंत घुलने और कार्य करने वाला फार्मूलेशन होता है। यह टेक्निकल ट्राइजोल ग्रुप का फंगीसाइड है। अब बात करते हैं कि यह फंगीसाइड को कैसे कंट्रोल में करता है और क्या-क्या कार्य करता है। प्रोपोकिनाजोल और डिफेकोनाजोल व्यवस्थित रूप से सक्रिय पदार्थ हैं, जो स्प्रे के एक घंटे बाद संयंत्र में समान रूप से वितरित ऊतकों में अवशोषित हो जाते हैं, जो पौधे के रस और विकास शाखाओं में स्थानांतरित कर देता है। पौधे के ऊतकों में सक्रिय पदार्थ के वितरण प्रभाव और रोगों के खिलाफ अच्छी सुरक्षा प्रदान करता है। डिफेकोनाजोल पौधे के हरे भागों में अवशोषित होता है और जल्दी से पौधे में प्रवेश कर लेता है और अंतर कोशिकाओं में चला जाता है और लंबे समय तक चलने वाले सक्रिय प्रभाव के खिलाफ सुरक्षा प्रदान करता है। प्रोपोकिनाजोल और डिफेकोनाजोल दोनों डीएमआई यानी डाइमिथाइलेज इनहिबिटर ग्रुप के फंगीसाइड से अच्छी सुरक्षा देते हैं और कोशिका झिल्ली में बायोसिंथेसिस को रोकता है और प्रभावी ढंग से सुरक्षा करता है, जिससे फंगस पर अच्छा रिजल्ट मिलता है और यह सभी प्रकार के फंगीसाइड को आसानी से कंट्रोल कर लेता है। इसके डोज की बात करें तो 200 सौ प्रति एकड़ में छिड़काव करना है। साथ ही बात करते हैं इसके स्प्रे की तो सोयाबीन, कपास, गेहूँ, धान और सर्दियों में बोई जाने वाली फसलों और सब्जियों पर इसका स्प्रे कर सकते हैं। फंगस लगते समय इसका स्प्रे करने से फंगस को वहीं नियंत्रण में कर लेता है और आगे फैलने से रोक लगा देता है। इसकी प्राइस की बात करें तो 600 से 700 रुपये लीटर में मिल जाएगा और 250 एम एल, 500 एम एल और 1 लीटर के पैक में उपलब्ध हो जाएगा। धन्यवाद।